नमस्कार लवली पेरेंट्स, मेरे यूट्यूब चैनल यूट्यूब चैनल में आपका फिर से एक बार स्वागत है। आज जिस टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं वो है Influencing और Commanding. आप प्लीज़ चेक करिए कि आपका स्टाइल क्या है पेरेंटिंग का और वो किस तरह से बच्चे को इफ़ेक्ट करता है और कैसे हम उसको ठीक कर सकते हैं, राइट? सो Influencing क्या है? Influencing मतलब प्रभाव डालना, प्रभाव पड़ता है, इन्फ्लुएंस हो जाते हैं हम लोग, हमारा बच्चा इन्फ्लुएंस हो जाता है। अगर अगर हम अपने टीन एज में जाके देखते हैं तो हम कितने इन्फ्लुएंस हुआ करते थे। कोई भी सेलिब्रिटी है, कोई भी आइकॉन है, और उस समय हमारे पास इतने तीस चालीस साल पहले हमारे पास इतने मोड ऑफ एंटरटेनमेंट्स नहीं थे, तो एक मूवीज़ हुआ करता था, तो हम कितने इन्फ्लुएंस होते, तो आज भी कितने इन्फ्लुएंस हो जाते हैं बहुत लोग, और होते ही है। That is very natural human tendency है, उसको अवॉइड नहीं कर सकते हैं। जब हम इन्फ्लुएंस हो जाते थे तो हम कैसे कपड़े वपड़े वैसे ही पहनना है, वैसे ही बाल बनाना है, वैसे ही चलना है और वैसे ही वॉक टॉक, हमें लगता था कि हम रेखा हैं या हम हेमा मालिनी हैं, types of things. So that is influence. Influence external होता है बाद में, पहले इन्फ्लुएंस होता है इंटरनल, हमारी फैमिली में। तो जब बच्चे छोटे होते हैं तो सबसे पहला उनका सोसाइटल ग्रुप कौन सा होता है? Family. The smallest and the first societal group is family. So बच्चे की जब इंटेलिजेंस, जब वो फाइव इयर्स तक, जब उसका ग्रास्पिंग पावर, उसकी जो रिकॉर्डिंग कैपेसिटी होती है ना, जो मशीन अंदर रिकॉर्डिंग लगी होती है उसकी, जिसमें उसका सबकॉन्शियस क्रिएट हो रहा होता है, उसका ब्लूप्रिंट बन रहा होता है, तो वो जो है ना इतनी फास्ट होती है ना कि आप में से खुद ही ये बात रियलाइज करते हैं। पेरेंट्स कहते हैं कि इसको इतना याद कि इसको कब की बात कब याद थे। मेरे पास पेरेंट्स आते कहते हैं ये तो दो महीने पुरानी बात हम भूल गए, मेरे बच्चे को याद है। तो आप सोचिए उसका रिकॉर्डिंग सिस्टम कितना ज़्यादा फास्ट और कितना ज़्यादा स्ट्रांग है और उसका ऑब्जर्वेशन पावर कितना स्ट्रांग होता है। तो आपकी ना सिर्फ कही हुई बातें, बट आपका जेस्चर, आपका फेस के एक्सप्रेशंस, आपका बिहेवियर, वो हर चीज़ बच्चे को इन्फ्लुएंस करता है, वो हर चीज़ बच्चे को इन्फ्लुएंस करता है। जब तक कि बच्चा टीन एज में पहुंच के बाहर की दुनिया से उतना अवगत नहीं होता है, तब तक आप ही उसके इन्फ्लुएंसर हैं, पेरेंट्स, फैमिली मेंबर्स ही उसके इन्फ्लुएंसर हैं। और और फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट थिंग, सबसे इंपॉर्टेंट पेरेंट्स, पेरेंट्स का बिहेवियर कैसा है अदर फैमिली मेंबर्स के साथ, उसका बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस पड़ता है। तो जो अब तक अगर आपके बच्चे थोड़े बड़े हो गए हैं और आपको शिकायत है कि हमारे बच्चे ऐसा बिहेव करते हैं, वैसा बिहेव करते हैं, तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप 10 मिनट एकांत में बैठिए, एकांत में बैठ के और अपनी पिछले 24 घंटे की एक्टिविटी को ऑब्जर्व करिए, खुद को खुद को ऐसे इंटरनल लेवल ऑब्जर्व करिए कि अगले लास्ट के पिछले जो 24 घंटे गुजरे हैं उसमें मैंने हर मिनट या हर 15 मिनट या हर आधा घंटा, हर घंटे पे मेरा बिहेवियर, मेरे शब्द जो मैंने यूज़ करे हैं वो क्या रहे हैं।
और अगर वो सेम चीज़ मेरे साथ कोई कर रहा होता तो मुझे कैसा फील होता उस समय और मैं कैसे रिएक्ट करती, राइट? तो वो जब आप रिफ्लेक्ट करेंगे खुद को और फिर जब आप कंपेयर करेंगे अपने बच्चे के बिहेवियर से, तो आपको काफ़ी कुछ सिमिलैरिटीज मिलेंगी उसमें, राइट? तो आपका बच्चा अभी कंप्लेंट्स आती है पेरेंट्स से कि आ, हम तो बहुत बदलने की कोशिश करते हैं बट बच्चा बदलता नहीं। ऐसा नहीं होता है, ऐसा नहीं होता है। आप एक बात याद रखिए कि बच्चा जो है वो हमारा शैडो है, परछाई है, और हम ऑब्जेक्ट हैं। जब आप किसी भी कभी भी देखा ही होगा हम लोग ने हर बार, और हम परछाइयों के साथ पहले खेला करते थे कि ऐसे हो जाए तो ऐसी हो जाती है, ऐसे हो जाए तो ऐसी हो जाती है, हम लाइट ऐसी हो जाए तो परछाई छोटी हो जाती है, परछाई बड़ी हो जाती है, नाटी हो जाती है, मोटी हो जाती है। तो ये सारा कुछ हमारे चेंजेस से जो है शेडो बदलती है। शेडो का अगर आप चेंज करना चाहें तो वो कभी नहीं बदलेगी अनलेस एंड अनटिल कि ऑब्जेक्ट का पोजीशन चेंज किया गया, सोर्स ऑफ लाइट चेंज किया गया, तब तक जो शेडो है, जो परछाई है, वो नहीं बदलेगी। तो इन शॉर्ट मेरा कहने का मतलब है, काम हथौड़ा गलत जगह मारा जा रहा है, परछाई को बदलने की कोशिश करी जा रही है जो कि नहीं पॉसिबल है। ऑब्जेक्ट को शेप करना पड़ेगा। अगर आपको परछाई आप जैसी देखना चाहते हैं वैसे खुद को शेप करना पड़ेगा, क्योंकि आप ऑब्जेक्ट हैं, आपको खुद को शेप करना पड़ेगा, परछाई पे काम ही नहीं करना पड़ेगा, वो खुद ब खुद वैसी। मैं इतना कॉन्फिडेंटली इसलिए कह सकती हूँ कि मैंने ये चीज़ें जी हैं, करी हैं ये चीज़ें, क्योंकि मैंने भी सीखा है। सीख के हर इंसान पैदा नहीं होता है, वो सीखता है, सीखता है और उसको इम्प्लीमेंट करता है। उसको जब जीता है तो उसके लाइफ में बदलाव आता है। और फिर हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हमने जो अचीव किया है उस चीज़ को हम दुनिया में बांटे हैं, क्योंकि हर बच्चा, हर एक बच्चा जो है वो फ्यूचर है इस दुनिया का। हर बच्चा फ्यूचर है और हर बच्चा केपेबल है, तो वो बदलेगा ही बदलेगा, क्यों नहीं बदलेगा? तो आप उसको इन्फ्लुएंस किस तरह कर रहे हैं? आप उसको इन्फ्लुएंस, क्या आपका पेशेंस उसको इन्फ्लुएंस कर रहा है, या आपकी पोलाइटनेस उसको इन्फ्लुएंस कर रही है, आपकी हार्शनेस उसको इन्फ्लुएंस कर रही है, आपका इरिटेशन उसको इन्फ्लुएंस कर रहा है, आपका स्ट्रेस उसको इन्फ्लुएंस कर रहा है। तो ये सारी चीज़ें इन्फ्लुएंस कर रही हैं आपकी। तो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट जो घड़ा बन रहा है तो उसका जो शेप बन रहा है वो इतना स्ट्रांग बनना चाहिए, इतना स्ट्रांग कि बाहर के एक्सटर्नल फैक्टर्स उसको अफेक्ट नहीं कर पाए। जब वो बाहर निकले ना तो वो वैल्यू क्रिएट करे, वो अपने एग्जाम्पल सेट करके बाहर एक एग्जाम्पल बन के एक वैल्यू क्रिएट करे, उससे उसकी लाइफ कितनी खूबसूरत होगी। हर पेरेंट अपने बच्चे की तारीफ सुनना चाहता है, राइट? तो उस तारीफ के पीछे मेहनत है, इंटरनल ट्रांसफॉर्मेशन की मेहनत है। मेहनत नो डाउट हर पेरेंट बहुत कर रहा है, physically, emotionally, you know, energetically, financially, timely, हर पेरेंट बेहिसाब मेहनत कर रहा है, specially in twenty first century, and hats off to all the parents. इतनी मेहनत ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के पेरेंट्स कर रहे हैं क्योंकि सोसाइटल प्रेशर, एक्सटर्नल जो प्रोसेस है उसका प्रेशर इतना ज़्यादा है पेरेंट्स के ऊपर कि रियली हैट्स ऑफ। लेकिन इसी यही वक्त है सीखने का, बदलने का, अपने बच्चे के लिए हमें वो तो थोड़ा सा टाइम खुद को निकालना ही पड़ेगा आपको। उसके भी कैसे निकालना है वो भी मैं आगे आने वाले वीडियोस में चर्चा करूंगी। नेक्स्ट आता है Commanding. ज़्यादातर पेरेंट्स में देखती हूँ कि वो Commanding मोड में रहते हैं, एकदम कमांड करना है, जैसे सुबह से लेकर शाम तक Commanding. तुम उठे नहीं टाइम से, उठना है टाइम से, अरे जल्दी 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 ब्रश करो, जल्दी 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 जल्दी, नाश्ता करने का टाइम नहीं है, चलो चलो गाड़ी में खा लेना, बस में खा लेना, स्कूल को देर हो रही है, चलो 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 चलो, आज फिर बस मिस हो गई, ओ my God ये क्या, चलो चलो जल्दी, अच्छा अच्छा जल्दी चलो जल्दी चलो, घर जल्दी वापस आना है, पता है कितना होमवर्क है, क्लास जाना है, ट्यूशन जाना है, ये एक्टिविटी है, वो एक्टिविटी है, सिर्फ बॉम्बार्डिंग। और इसमें आपकी गलती थोड़ी है, ये सिस्टम करवा रहा है आपसे, इसको आपको समझना पड़ेगा। आपको समझ, जितना जल्दी समझ लेंगे उतना अच्छा है। ये सिस्टम आपसे करवा रहा है, आप करें क्या, करना पड़ेगा, लेकिन उसके वेज चेंज करने पड़ेंगे। आप खुद को सोचिए कि आपको एज अ फीमेल अगर इस तरह से सुबह से शाम तक, you know for thirty days तक आपको ऐसे कमांड किया जाता है, सुनो तुमने ये नहीं किया अभी तक, तुमने वो नहीं किया, तुम्हें ये करना है, तुम्हें वो करना है, तुम्हें ये खाना बनाना है, इतने लोग आने वाले हैं, इतना पानी का इंतजाम करना है, घर ठीक करना है, पेंट करना है, पंखे साफ करने हैं, जाले छुटाने हैं, पर्दे चेंज करने हैं, सोफा झाड़ना है, झाड़ू पोछे करने हैं, गार्डन साफ करना है, सब करना है। ये आपके ऊपर रेगुलर Commanding होती जाए होती जाए तो आपके अंदर क्या होगा, फ्रस्ट्रेशन बिल्टअप होगा। वही बच्चे के अंदर फ्रस्ट्रेशन बिल्टअप हो रहा है और जिसपे कि हम और फ्रस्ट्रेटेड होते हैं, फिर वो और फ्रस्ट्रेटेड होता है, हम और फ्रस्ट्रेटेड होते हैं, वो और फ्रस्ट्रेटेड होता है। ये फ्रस्ट्रेशन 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 कहाँ निकलता है? अगर मैं बहुत ही बहुत ही ज़्यादा एक एक्सट्रीम में जाऊं तो ये फ्रस्ट्रेशन जाके आज के यंगस्टर्स सुइसाइडल मोड में चले जाते हैं। वो हमें नहीं करना है और हम चाहते भी नहीं और हम कर भी नहीं रहे हैं, लेकिन अननोइंगली सबकॉन्शियस लेवल कहीं ना कहीं वो हो रहा है। तो आपको ये डिसाइड करना है एज अ पेरेंट, सॉल्यूशन इसका ये है, आपको ये डिसाइड करना है कि <clears throat> ये सब ओनली एक ही एरिया पे काम करना है, जैसे सिर्फ एकेडमिक्स और क्लास और ट्यूशंस और ये और वो, क्या ओवरऑल डेवलपमेंट इस तरह से बच्चे का होगा या हो रहा है, या एक ही पे फोकस ना करें करके हमें और भी चीज़ों पे फोकस करना है। हमारा मिशन है केपेबल इंडिविजुअल क्रिएट करना, जो कि ना ही अपनी लाइफ खुशी से जिए, हमारी भी लाइफ खुश हो, वो भी इज्जतदार, हमें भी इज्जत खूब मिले और सोसाइटी में वैल्यू क्रिएट करके उसको लुकअप टू किया जाए कि बनना है तो वैसे बनो। बच्चा रिफ्लेक्शन है, बच्चे के बिहेवियर से पेरेंट्स को का पता चलता है कि पेरेंट्स कैसे होंगे इससे बाहर दुनिया में। सो, हम कहाँ पे काम कर रहे हैं, हम बच्चे को किस तरह से इन्फ्लुएंस कर रहे हैं। तो मेरी आपसे अगेन रिक्वेस्ट है, <clears throat> जो क्वालिटीज हैं, जो अपने को 10 मिनट एकांत में बैठ के रिफ्लेक्ट करिए कि 24 घंटे मैंने किस तरह से बिहेव किया है, क्या है, और फिर कंपेयर करिए आपका बच्चा क्या कर रहा है और आपको कहाँ चेंजेस लाने हैं। ऑब्जेक्ट पे चेंजेस, रिफ्लेक्शन चेंज हो जाएगा। तो अगर आपके कोई क्वेश्चंस हैं, कुछ है, तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स में भेजिए। I would love to address them. हर बच्चा एक हीरा है, हर बच्चा एक हीरा है, उसको तराशेंगे तो वो ज़रूर ज़रूर चम इतनी चमक बिखेरेगा ना कि आप अंदाज नहीं लगा सकते। Every child is a diamond and I love children, they are the future of this world. Please उनको बहुत ही केयरफुली, डेलिकेटली हैंडल करिए, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। और you can reach out to me, मैं डिस्क्रिप्शन में अपना ईमेल डाल दूंगी, आपको कोई क्वेरीज हैं तो आप मुझे ईमेल कर दीजिए, I will get in touch with you. तब तक के लिए अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ एक लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपके आगे की वीडियोस ना मिस हो। Thank you so much for watching. Take care. Bye bye.